जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज TIPS WORLD पर मैं लेकर आई हूँ आपके लिए khopra patties की एक स्वादिष्ट और मज़ेदार रेसिपी। ये मज़ेदार स्नैक्स जब आप घर पर बनाएंगे तो सबको बहुत पसंद आएगा। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि इसको आप आसानी से ही घर पर कैसे बना सकते हैं और इसके लिए आपको किन-किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। इसके लिए आप सबसे पहले एक बड़ी कटोरी नारियल का बुरादा ले लीजिए। ये स्नैक्स मैंने चार लोगों के लिए बनाया है। आप अपने हिसाब से इसकी मात्रा कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब एक बाउल ले लीजिए, उसमें इसको नारियल का बुरादा मिला दीजिए। अब इसके बाद आप दो चम्मच काजू और दो चम्मच किशमिश ले लीजिए। काजू को आप बारीक काट लीजिए। इन दोनों को मिक्स करके आप नारियल के बुरादे में ही मिला दीजिए। इसके बाद आप पंद्रह से बीस पत्ते पुदीने के ले लीजिए। इसको साफ पानी से धोकर आप बारीक काट लीजिए। इसको भी आपको नारियल के बुरादे में ही मिला देना है। अब इस मिश्रण में आप एक चम्मच चीनी मिला दीजिए और दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्च इसमें मिला दीजिए। आप इसको नारियल के बुरादे में मिलाकर एक साइड में रख दीजिए। अब एक मीडियम साइज़ के चार बड़े आलू लीजिए और जब आलू ठंडे हो जाएं तब आप उनको कद्दूकस की मदद से एक प्लेट में घिस लीजिए। इस बात का ध्यान रखिएगा कि आलू में बिल्कुल भी गांठें ना रहें। इसका आप एक स्मूथ सा बैटर बना लीजिए। अब इस आलू के पेस्ट में आप दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर और स्वाद अनुसार नमक मिला दीजिए और इसको अब आप आटे की तरह गूंथ लीजिए। अब जब ये गूंथ कर तैयार हो गया है तब आप इसको लोई बना लीजिए और अपने हथेली पर रखकर उसमें नारियल के बुरादे वाले मिश्रण को अच्छे से भर लीजिए और हाथ की मदद से ही आप इसको मनचाहा शेप दे दीजिए। मैंने इसको गोल शेप दिया है। अब एक प्लेट में आप ब्रेड क्रम्स ले लीजिए। ये मैंने पहले से ही बना कर रखे थे। अब khopra patties को आप ब्रेड क्रम्ब में अच्छे से लपेट लीजिए। अब एक कढ़ाई लीजिए, उसमें आप तेल गरम कर लीजिए। जब तेल अच्छे से गरम हो जाए तब आप इसमें गोल्डन फ्राई होने तक, अ, khopra patties को फ्राई कर लीजिए। एक बात का ध्यान रखिए, अगर आप इसको थोड़ी देर फ्रिज में रख के फ्राई करेंगे तो तेल बहुत कम यूज़ होता है। अब जब ये फ्राई हो गए हैं तब आप इसको गर्मा-गर्म हरी चटनी के साथ सर्व कीजिए। ऐसे ही झटपट और नई रेसिपी देखने के लिए आप TIPS WORLD channel से हमेशा जुड़े रहिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताया करिए कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए ताकि आप सब लोग इस नई रेसिपी को ट्राई कर सकें। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सब लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सब लोगों को जय श्री कृष्णा।